हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिटेल में कवर करेंगे kcc vs alz टीमों के बीच में जो fancode ecs sweden t10 का 47 नंबर मैच खेला जाएगा। इस मैच को हम इस वीडियो में डेप्थ के साथ एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो रहेगा आपके लिए इन्फॉर्मेटिव, तो वीडियो को कंप्लीट वॉच जरूर से कर लेना। इस मैच का वेन्यू रहेगा मरस्टा क्रिकेट क्लब स्टॉकहोम स्वीडन में। यह मुकाबला आज दोपहर दो बज के तीस मिनट पे स्टार्ट होगा। अगर बात की जाए दोस्तों पिच रिपोर्ट की, तो ओवरऑल यहाँ का विकेट है वो एक बैटिंग फ्रेंडली विकेट है और इस विकेट के ऊपर एक्स्ट्रा एडवांटेज है वो पेसर बॉलरों को मिलता है। और स्कोर की बात की जाए तो 110 के अराउंड आप अपना ओवर स्कोर वो एक्सेप्ट करके चल सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, इस मैच की जो भी हमारी फाइनल टीम रहेगी और फाइनल सदस्य रहेगा, आफ्टर टॉस व लाइनअप के बाद आपके साथ शेयर किया जाएगा टेलीग्राम चैनल पे। और टेलीग्राम चैनल की दो इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। ब्लू कलर के लिंक रहेंगे, सिंपली आप वहां पर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल और दोस्तों आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट एवं हेल्पफुल रहेगा। जो भी हमारी फाइनल स्मॉल लीग की टीम रहेगी, मेगा कॉन्टेस्ट जीएल टीम के कॉम्बिनेशन रहेंगे। साथ साथ दोस्तों ecs t10 matches होते हैं, इनका जो बैटिंग ऑर्डर है वो बिल्कुल भी कंफर्म नहीं रहता, लेकिन ऑफिशियल साइट से हम आपको कंफर्म बैटिंग ऑर्डर है वो हमारे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवाएंगी। तो टेलीग्राम आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों, बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, सिंपली आप वहां से ज्वाइन कर सकती हो। अब बात कर लेते हैं दोस्तों क्या रहेगी एएलजेड की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। और यूट्यूब चैनल के ऊपर भी अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना, ताकि हम जो भी नेक्स्ट वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाए। एएलजेड की टीम ने इस सीजन 6 मैच प्ले किए, सभी मैचेस वो अपने वॉन करके आ रही है। और इस टीम की तरफ से इस्माइल जिया कंटिन्यू आपको ओपन में बैटिंग करवा के दे रहे हैं। लास्ट वाले मैच में 14 सेकंड लास्ट मुकाबले में 65 और थर्ड लास्ट मुकाबले में 13 रन की इनिंग खेल की दी। इस्माइल जिया का फॉर्म काफी अच्छा चला, इंपॉर्टेंट पिक रही, कैप्टन वाइस कैप्टन भी अपनी टीम में ट्राई करके चल सकते हो। बशीर साहिब है, लास्ट के दो मैचेज में दोस्तों ये प्ले करने के लिए आए, दोनों मैचेज में आपको ओपन करवा के दिए, लेकिन ज्यादा कुछ नहीं करवा पाए, रिस्की पिक रही, थोड़ा सा मिस एंड हिट टाइप के प्लेयर है। तो बशीर को आप जाओ तो जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। आजम खालिल नंबर 3 पे आपको कंटिन्यू बैटिंग करवा के दे रहे हैं। लास्ट वाले मैच में 30 बनाए प्लस 2 की बॉल डालती हुई एक विकेट निकाला। सेकंड लास्ट मुकाबले में बैटिंग में अपना खाता नहीं खोल पाए, लेकिन दोस्तों 2 की बॉल डालती हुई एक विकेट निकाल के दिया। उससे पहले भी देखोगे तो अजमल खालिल का जो परफॉर्मेंस है इस सीजन काफी लाजवाब रहा है। ओवरऑल टी टेन में 20 की ओर से रन कराते हैं, प्लस आपको ओपन और डेथ दोनों में बॉलिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे। तो अजम खालिल को कवर करके आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी अपनी टीम में ट्राई करके चल सकती हो। वहीं बात के लिए दोस्तों जईबुल्ला नियाजी की, तो इनका भी परफॉर्मेंस देखो तो दोस्तों एक मैच में 39 और एक मैच में 49 रन की इनिंग खेल के दिए। नंबर 4 पे बैटिंग करवाने के लिए एक और पिक रहेगी स्मॉल लीग दोनों में कवर करके चल सकती हो। समी खालिल वो दोस्तों थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर जरूर से नीचे रहेगा, बाकी इस प्लेयर को कभी भी टॉप ऑर्डर में प्रमोट किया जा सकता है। तो समी खालिल को आप जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में अपनी टीम में चाहो तो जरूर से कवर करके चल सकती हो। मसल खान है, बैटिंग ऑर्डर बिल्कुल भी कंफर्म नहीं रहेगा दोस्तों इस प्लेयर का, तो ओनली ड्रॉप करने का रिस्क ले लेना। बाकी अगर रिस्की लो तो जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में अपनी टीम में जरूर से ट्राई करके चल सकती हो। क्यू मीर अल्फाज है, इनका भी परफॉर्मेंस काफी अच्छा रहा है इस सीजन। लास्ट वाले मैच में अट्ठावन बनाए प्लस दो ओवर की बॉन्ड डालती हुई एक विकेट, सेकंड लास्ट मुकाबले में सोलह बनाए प्लस दो ओवर की बॉन्ड डालती हुई तीन विकेट निकाल के दी। ओपन के ओवर में आपको बॉलिंग करवाती हुई नजर आ जाएंगी। तो समोली वगैरह के कॉम्बिनेशन में आप कवर करके वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। जावेद दाऊदजई की बात की जाए तो दोस्तों इस प्लेयर का भी परफॉर्मेंस इस सीजन काफी अच्छा रहा है। डेथ के ओवर में आपको बॉलिंग करवा के देंगे, तो जावेद दाऊद जई को आप कवर करके स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हो। दीवात है, रिस्की पिक रहेगी। हमजान ब्रिक्स है, ये आपको डेथ के ओवर में या फिर मिडिल के ओवर में बॉलिंग करवा के देंगे, तो ओनली जीएल कवर करके चलो, स्मॉल लीग में ड्रॉप करने का रिस्क ले सकती हो। ए मलिक भी आपके लिए इस मैच में एक रिस्की पिक रहेगी, ना तो इस प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर कंफर्म रहेगा ना बॉलिंग ऑर्डर कंफर्म रहेगा, तो ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से आप काफी आसानी से ले सकती हो। बाकी दोस्तों ए एल जेड की टीम की तरफ से अगर बेंच में कोई भी चेंज या फिर कोई भी अपडेट मिलेगी तो वो आपके साथ शेयर कर दी जाएगी टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर दोस्तों आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो केवल सौ लाइक का टारगेट है, मोटिवेशन के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना और फाइनल टीम और फाइनल सजेशन के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अब बात कर लेते हैं दोस्तों क्या रहेगी kcc की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो इस टीम ने इस सीजन चार मैच प्ले किए, एक मैच वॉन किए, अभी तीन मैच है वो लॉस की है। और इस टीम की तरफ से सुसम खान है वो आपको कंटिन्यू ओपन में बैटिंग करवा के देने। हालांकि लास्ट वाले मैच में दोस्तों एस खान है वो बैटिंग में अपना खाता नहीं खोल पाए, उससे पहले सत्ताईस विकेट लस, पचास और विकेट लस। लेकिन दोस्तों ओपन में आपको बैटिंग करवा के देंगे, प्लस आपको ओपन और डेथ दोनों में बॉलिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे। तो सुसम खान आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी इस मैच में। स्मॉल लीग की टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो। एस ने लास्ट वाले मैच में कम बैक किया और न ओपन करवाते हुए पांच रन की नहीं खेल के दी, लेकिन इस प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं रहेगा। टी टेन में कोई इतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, तो ओनली जीएल भी आप चाहो तो अपनी टीम में ट्राई करके चल सकती हो। मक्यूस बाबर है, लास्ट वाले मैच में केवल नौ रन की इनिंग खेली, उससे पहले इक्कीस बनाए प्लस एक ओवर की बाउंड्री डाली, विकेट दस रहे। लेकिन मक्यूस बाबर है वो दोस्तों आपके लिए जीएल में इंपॉर्टेंट रहे। बाकी स्मॉल लीग में आप चाहो तो ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। मोहम्मद आसिफ आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी और इस प्लेयर का परफॉर्मेंस देखोगे तो इस सीजन काफी लाजवाब रहा है। तो मोहम्मद आसिफ को आप कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकते हो। बैटिंग के साथ साथ दो ओवर की बॉलिंग आपको ओपन के ओवरों में करवाते हुए नजर आ जाएंगे। एम खान आपके लिए एक रिस्की पिक रहेगी। बी अली डेथ के ओवरों में बॉलिंग करवाने के लिए आते हैं, हालांकि लास्ट वाले मैच में बॉलिंग नहीं करवाई गई इनसे, लेकिन उससे पहले दो मैच में दो दो विकेट और एक मैच में तीन विकेट निकाल के दे चुके हैं। तो बी अली को आप स्मॉली वगैरह के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके इतना एम हुसैन आपको मिडिल के ओवरों में बॉलिंग करवा के देंगे, तो ओनली जीएल ट्राई करके चल सकते हो। स्मॉल में ड्रॉप करने का रिस्क ले लेना। मोहम्मद हसन है दोस्तों लास्ट के दो मैचेस में इस प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर काफी ज्यादा नीचे रहा, हालांकि स्टार्टिंग के मैचेस में ओपन करवाने के लिए आ रहे थे। अगर आप चाहो तो अपनी स्मॉल लीग की टीम में जरूर से कवर करके चल सकते हो। एफ उल फारूक सॉरी गाइस एफ उल हक है, रिस्क की पिक रहेगी, ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। यू एल हुक है वो आपके लिए स्मॉल लीग में इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि ओपन और डेथ दोनों में आपको बॉलिंग करवा के दे रहे हैं। एक ओवर की बॉलिंग आपको ओपन में और एक ओवर की बॉलिंग डेथ के ओवरों में करवा के देंगी। तो उल हक को आप स्मॉल लीग के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चल सकती हूँ। मगेश हसन है, रिस्की पिक रहेगी दोस्तों, बैटिंग और बॉलिंग दोनों कंफर्म नहीं रहेगा। हालांकि लास्ट वाले मैच में एक पॉइंट एक ओवर की बॉल डाली, विकेट लस रहे, लेकिन आप ओनली जीएल ट्राई करके चल सकते हो। स्मॉल लीग में ड्रॉप करने का रिस्क आप अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकते हो। बाकी दोस्तों kcc की टीम की तरफ से भी अगर बेंच में कोई भी चेंज या फिर कोई अपडेट मिलेगी तो वो आपके साथ शेयर कर दी जाएगी टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ये तो हो गया दोस्तों दोनों टीमों का स्टेट वाइज एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस और कुछ अपने कैप्टन वाइस कैप्टन के रोटेशन के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे विक्की सेक्शन में इस्माइल जी आपको कंटिन्यू ओपन में बैटिंग करवा के दे रहे हैं और इस प्लेयर का फॉर्म काफी अच्छा चला इस सीजन, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। स्मॉल और ग्रैंड लीग दोनों में आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकते हो। जडनिया जी का थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर नीचे रहेगा दोस्तों, फॉर्म देखो तो इतना अच्छा नहीं चला है, मिस नहीं टाइप के प्लेयर, आप चाहो तो ओनली जीएल भी इस मैच में ट्राई करके चल सकती हो। बैटिंग सेक्शन में बात की जाए एस खालिल रिस्की पिक रहेगी दोस्तों इस मैच में। बाकी आप अगर रिस्की लो तो उस कंडीशन में जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में अपनी टीम में जरूर से कवर करके इतना। वहीं एम एस है दोस्तों, लास्ट के कुछ मैचेज में इस प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर काफी ज्यादा नीचे रहा। हालांकि स्टार्टिंग के मैचेज में आपको कंटिन्यू ओपन में बैटिंग करवा के दे रहे थे और एक और सा प्रदर्शन भी आपको कंटिन्यू करवा के दे रहे थे। अगर आप चाहो रिस्की लो तो एम एस को कवर करके चल सकते हो। बाकी दोस्तों एस खान है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, ये आपको ओपन में बैटिंग प्लस आपको बॉलिंग दोनों करवाती हुई नजर आ जाएंगे। स्मॉली की टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो, आपके लिए इस मैच में एक ट्रंप कार्ड पिक रहने वाली है। वहीं बात कीजिए दोस्तों एस साबी की, तो लास्ट वाले मैच में हालांकि ये फ्लॉप नजर जरूर से आए, लेकिन आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करवा के देंगे। ट्रंप कार्ड पिक आपके लिए इस मैच में रहेंगे। स्मॉली और ग्रैंड लीग दोनों में कवर करके चल सकते हो। एम बहादुर है, इनका भी परफॉर्मेंस काफी अच्छा चला, ये भी कंटिन्यू आपको ओपन में बैटिंग करवा के दे रहे हैं। स्मॉली और ग्रैंड लीग दोनों को इसमें आपके लिए बढ़िया चॉइस रहेगी, इस मैच में जरूर से कवर करके चल सकते हो। बात कीजिए दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में अजम खालिल है, ओपन में बैटिंग करा के देंगे या फिर आपको दोस्तों नंबर तीन पे बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे, प्लस आपको ओपन और डेथ दोनों में बॉलिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे। फॉर्म काफी अच्छा चला है, कैप्टन वाइस कैप्टन भी अपनी टीम में आप जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। क्यों मीर अल्फाज है, ये भी आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग के रवाने के साथ साथ डेथ की ओर में बॉलिंग करवा के देंगे। विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ये भी आपके लिए एक बढ़िया चॉइस रहेगी इस मैच में। मोहम्मद हफीज आपको नंबर तीन पे बैटिंग प्लस आपको दौर की कंफर्म बॉलिंग करवा के दे रहे हैं और इस प्लेयर का परफॉर्मेंस देखोगे इस सीजन काफी लाजवाब रहा है और ये आपके लिए एक सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेगी इस मैच में, तो जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चलना। बी अली आपको डेथ की ओर में दौर की कंफर्म बॉलिंग डाल के देंगे। हालांकि बैटिंग ऑर्डर बिल्कुल भी कंफर्म नहीं रहता, लेकिन बॉलिंग में आपको कंटिन्यू गुच्छों में विकेट निकाल के दे रहे हैं, तो कैप्टन वाइस कैप्टन आप बी अली को भी इस मैच में ट्राई करके चल सकते हो। अगर इसके लिए तो दोस्तों स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में आप कैप्टन वाइस कैप्टन है वो ट्राई करके चल लेना। बात कीजिए दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में, आई उल हक की बात की जाए तो दोस्तों ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, ये आपको मिडिल के ओवर में बॉलिंग करवा के देंगे और इस सीजन फॉर्म अच्छा चला है तो स्मॉल लीग की टीम में कवर करके चल सकते हो। दाऊद जई की बात की जाए तो दोस्तों एक ओवर की बॉलिंग आपको ओपन में और एक ओवर की बॉलिंग है वो डेथ के ओवरों में करवा के देंगे और काफी अच्छा परफॉर्मेंस इस सीजन रहा है। मोस्टली हर मैच में आपको गुच्छों में विकेट निकाल के दे रहे हैं। तो स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हो। के राशिद का भी फॉर्म इस सीजन काफी लाजवाब रहा है। हालांकि दोस्तों के राशिद है वो लास्ट वाले मैच में अवेलेबल नहीं थे, लेकिन इस मैच में आपको डेफिनेटली अवेलेबल मिलेंगे और इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में आप चाहो तो के राशिद को इस मैच में वीसी भी ट्राई करके चल सकती हो। बाकी दोस्तों अन्य प्लेयर आपके लिए रिस्की रहेंगे इस मैच में, ड्रॉप करने का रिस्क काफी आसानी से ले सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना दोस्तों। टेलीग्राम चैनल के दो इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। Final team, final suggestion, pitch report, playing eleven, हर अपडेट आपके साथ यहाँ पे शेयर की जाएगी। और 10 मैचों में से 8 मैचों की अल्ट्रा क्लीन स्वीप टीम स्मॉल लीग की बिल्कुल फ्री आपको इसी टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तो इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों, टेलीग्राम आपके लिए जरूर से ज्वाइन कर लेना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो फिलहाल के लिए दोस्तों जो अपनी स्मॉल लीग की डेमो टीम है उसमें कैप्टन है मोहम्मद हफीज को और वाइस कैप्टन है वो दाऊद जी को ट्राई करके चलाऊं। एक खलील हो गया, साथ साथ मीर अल्फाज, दोनों आपके लिए बढ़िया चॉइस रहेगी दोस्तों इस मैच में। इन दोनों प्लेयरों को भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो अगर रिस्क खिलाओ हो तो। बी अली को आप स्मॉल लीग में वीसी, बाकी जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चला। इस्माइल जिया का भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, अगर चाहो तो स्मॉल लीग में वीसी, बाकी जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन ट्राई करके चल सकती हो। टीम प्रीव्यू की बात की जाए तो दोस्तों देखो ये हमारा फाइनल टीम नहीं है, ओनली एक डेमो टीम है। जो भी फाइनल टीम रहेगा हफ्ते टॉस व लाइनअप के बाद आपके साथ शेयर किया जाएगा टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। अगर दोस्तों आपको हमारा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को like comment and share subscribe जरूर से कर देना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक दोस्तों जय हिंद जय भारत।